नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों आज मैं आपके लिए kinematic link and kinematic pairs के बारे में समझाऊंगा। kinematic link क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, कहाँ पे उपयोग होती है एंड kinematic Pair क्या है, कितने टाइप्स के पेयर्स होते हैं। तो दोस्तों theory of machine, subject theory of machine में kinematic link, kinematic pairs काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिसको आज के वीडियो में हम समझेंगे। तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। तो सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे kinematic link. आखिर kinematic link क्या है? तो when each part of a machine, जब मशीन का प्रत्येक पार्ट जो मूव कर सक, करता है relative to some other part, means when each part of, of a machine, जब मशीन के प्रत्येक पार्ट जो मूव्स करते हैं relative to some other part, means दूसरे पार्ट्स के सापेक्ष, नॉन एज kinematic link, उसको हम क्या बोलते हैं? kinematic link. जैसे कि यहाँ पे आपको दो लिंक दिए हैं काइनेमेटिक्स डायग्राम में, और इन दोनों लिंक को मिलके क्या बन रहा है? kinematic pairs बन रहा है। तो मीन्स ये आपको ध्यान रखना है, जब मशीन का प्रत्येक पार्ट या मशीन का पार्ट जो मूव्स करता है किसी दूसरे पार्ट के सापेक्ष, तो उसको हम क्या बोलते हैं? kinematic link बोलते हैं। जैसे कि piston rod and cross head of steam engine. आपने देखा होगा स्टीम इंजन की जो पिस्टन रॉड है एक क्रॉस हेड में एक पिन के थ्रू ऐसी जुड़ी होती है। इस तरह से आपकी ये पिस्टन रॉड है, एक क्रॉस हेड है, इसमें एक बीच में पिन डली हुई है जहां ये कनेक्टेड है। तो this is example of kinematic link. Okay, तो मींस ये हमारी जो kinematic links होती हैं, रिजिड लिंक होती है, फ्लेक्सिबल लिंक होती है, फ्लूइड लिंक होती है। तो रिजिड लिंक में कोई डिफॉर्मेशन नहीं होता। मीन्स यदि हम रिजिड लिंक की बात करें तो it undergoes no deformation. Example जैसे कि crank connecting rod, crank and connecting rod जो है ये हमारी रिजिड लिंक होती है क्योंकि इनमें डिफॉर्मेशन नहीं होता है। फ्लेक्सिबल लिंक, फ्लेक्सिबल लिंक में दोस्तों स्प्रिंग आता है, बेल्ट आता है, रोप्स आता है, जिनमें फ्लक्चुएशन होता है, फ्लेक्सिबल होते हैं। जैसे बेल्ट है, बेल्ट को आप दबाओगे तो ये प्रेस दब जाएगा, स्प्रिंग है, स्प्रिंग डिफॉर्म हो जाएगा, कंप्रेस हो जाएगा, एक्सपेंड हो जाएगा। तो मीन्स इसको इस तरह की जो लिंक्स होती हैं इसको हम बोलते हैं फ्लेक्सिबल लिंक। तो मीन्स जिसमें डिफॉर्मेशन हो। फ्लूइड लिंक, फ्लूइड लिंक में motion is transmitted by this link by deformation. इसमें भी जो मोशन है वो ट्रांसमिट होता है डिफॉर्मेशन के कारण, जैसे कि हाइड्रोलिक जैक। हाइड्रोलिक जैक जो होता है मींस हाइड्रोलिक फ्लूइड से यदि ऑपरेट हो रहा है तो हाइड्रोलिक जैक में मोशन ट्रांसमिट हो रहा है किसके द्वारा, लिंक के द्वारा। तो इसमें मोशन जो ट्रांसमिट हो रहा है वो फ्लूइड लिंक कहलाती है। ठीक, अब दोस्तों देखेंगे पेयर्स। अब जैसे कि kinematic Pair की बात करेंगे तो kinematic Pair क्या होता है? The two links of a machine, जब कोई मशीन की दो लिंक्स, दो कड़ियां, the two links of a machine when in contact with each other, जब यह कांटेक्ट होती है एक दूसरे से, प्रत्येक से, तो are said to form a pair. तो क्या बनता है? पेयर बनता है। उसको हम क्या बोलते हैं? Pair. The two links of a machine when in contact, जब कोई भी मशीन की दो लिंक, दो कड़ी एक दूसरे से कनेक्ट होती हैं, जुड़ी होती हैं, तो are said to form a pair. जैसे कि एक लिंक ए है, एक लिंक ए है, ये इस तरह से जोड़ देंगे तो this form pair. ये क्या कहलाएगा? Pair. If the relative motion between them, यदि इनके बीच में रिलेटिव मोशन होता है बिटवीन देम is completely या successfully constrained, the pair is known as kinematic pair. तो उसको हम बोलते हैं kinematic Pair. ठीक दोस्तों, तो मीन्स इसमें ये ध्यान रखना है जब कोई दो मशीन की लिंक जुड़ी होती है एक दूसरे के कांटेक्ट में तो ये बनाती हैं पेयर। अब यदि इनके बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा है कंप्लीटली कंस्ट्रेंट तो वो हमारा kinematic Pair हो जाता है। ओके, अब टाइप्स ऑफ पेयर देखेंगे। पेयर्स को दो प्रकार से डिवाइड किया गया है, according to type of relative motion between the elements and according to type of contact between the elements. Means जो हमारे kinematic पेयर्स हैं ये दो टाइप से डिवाइड किए गए हैं। तो सबसे पहला जो है according to the type of relative motion between the elements, इसमें पहला स्लाइडिंग पेयर है। स्लाइडिंग पेयर का डायग्राम दिया हुआ है, जैसे कि the two element have a sliding motion relative to each other. किसी भी दो एलिमेंट के बीच में यदि स्लाइडिंग मोशन होता है रिलेटिव टू ईच अदर तो उसको हम स्लाइडिंग पेयर बोलते हैं। जैसे कि पिस्टन एंड सिलेंडर, ये उदाहरण है स्लाइडिंग पेयर का, जिसमें piston slide inside the engine cylinder. आपको मालूम है पिस्टन स्लाइड करेगी या रिसिप्रोकेट करेगी, तो वो पिस्टन एंड सिलेंडर जो है वो स्लाइडिंग पेयर होता है। टर्न, टर्निंग पेयर, तो when two element, when two elements are connected such that, जब कोई दो एलिमेंट इस तरह से जुड़े होते हैं कि the element revolves about the other element, कि एक एलिमेंट घूम रहा है अदर एलिमेंट के सापेक्ष, तो उसको हम टर्निंग पेयर बोलते हैं, टूरिंग पेयर कहते हैं। जैसे कि shaft rotate in bearing, rotation of a crank in slider crank mechanism.
Shaft rotate in bearing means जो शाफ्ट है वो किसमें रोटेट हो रही, बेरिंग में। किसके अंदर, बेरिंग। तो ये जो हमारा पेयर होता है ये ट्विरिंग या टर्निंग पेयर कहलाता है। इसके बाद rolling pair, when one element is free to roll on in other element, जब कोई एक एलिमेंट फ्रीली दूसरे एलिमेंट पर रोल करता है, घूमता है, तो उसको हम रोलिंग पेयर बोलते हैं। Example the belt and pulley surface constitute rolling pair. जो बेल्ट होता है और पुली सरफेस होता है, ये हमारे बनाते हैं कौन सा पेयर दोस्तों, रोलिंग पेयर बनाते हैं। इसके बाद स्क्रू पेयर, तो मीन्स स्क्रू पेयर में क्या होता है, जैसे कि आपने देखा nut and bolt, nut and bolt आपका जो डायग्राम दिया हुआ है, इस नट एंड बोल्ट में आपको स्क्रू पेयर देखना है। तो स्क्रू पेयर बनता है नट एंड बोल्ट में, जब हम बोल्ट को नट के अंदर रोटेट करते हैं तो ये घूमता है, तो ये जो पेयर बनाता है ये हमारा कौन सा पेयर होता है, स्क्रू पेयर। तो in this type the connecting surface is having thread. इसमें जो कनेक्टिंग सरफेस होता है उसमें क्या होती है, चूड़ियां बनी होती है, थ्रेड्स बनी होती है। It is also called helical pair. One element turn about in other element by means of thread only. जब कोई एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट के इसमें क्या होता है, टर्न होता है, तो जिसमें थ्रेड हो तो उसको हम बोलते हैं स्क्रू पेयर। जैसे कि bolt and nut arrangement, screw jack for lifting heavy weights, ये हमारे किसके एग्जाम्पल हैं, ये हमारे स्क्रू पेयर के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है दोस्तों स्फेरिकल पेयर। तो जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा है ये पेन का स्टैंड है। हम सपोज मान लें ये पेन का स्टैंड है, एक स्फेरिकल बाल लगी हुई है, इस बाल के अंदर हमारा पेन फंसा हुआ है एक फ्रेम में। तो स्फेरिकल, या हम देखते हैं जो कार बस के गियर्स होते हैं, गियर्स हम कैसे चेंज करते हैं, वहां भी हमारा स्फेरिकल पेयर इन्वॉल्व होगा। तो मीन्स स्फेरिकल पेयर में one element is in the form of sphere, जिसमें एक एलिमेंट स्फीयर के फॉर्म में हो, and turn about the fix element, जो फिक्स एलिमेंट को क्या करे, टर्न करे। जैसे ball and socket joint, ball and socket joint जो है ये स्फेरिकल पेयर कहलाता है। ठीक, अब इसके बाद दोस्तों according to type of contact the elements, इसके अनुसार हमारे जो पेयर होते हैं, एक लोअर पेयर होता है, एक हायर पेयर होता है। तो लोअर पेयर में क्या होता है, सरफेस कांटेक्ट में होता है। When a pair motion has surface contact between the elements, तो उसको हम बोलते हैं लोअर पेयर। जैसे कि piston reciprocate in a cylinder.
Shaft rotate in a bearing, तो मीन्स जहां पे सरफेस कांटेक्ट में होगा उसको लोअर पेयर बोलेंगे, और जहां पे लाइन या पॉइंट कांटेक्ट में होगा उसको हायर पेयर बोलते हैं। जैसे cam and follower, cam and follower जो है इसमें क्या होता है, लाइन कांटेक्ट में होती है या पॉइंट कांटेक्ट में, पूरा सरफेस संपर्क में नहीं होता है। लेकिन जहां सरफेस संपर्क में होगा, shaft rotate in bearing, surface contact, तो means lower pair. Piston reciprocate in a cylinder, यदि सरफेस कांटेक्ट हो रहा है तो लोअर पेयर, और यदि सिर्फ पॉइंट या लाइन कांटेक्ट हो रही है तो उसको हम बोलते हैं क्या, हायर पेयर। जैसे गियर, एक गियर से दूसरे गियर पे हम ट्रांसमिट करेंगे तो पॉइंट कांटेक्ट में होगा, पूरा सरफेस कांटेक्ट में नहीं आता है, तो उसको हम बोल सकते हैं हायर पेयर। इस तरह से दोस्तों थ्योरी ऑफ मशीन में lower pair, higher pair and इसके प्रकार बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.